मैं नरेंद्र महता मुझे काफी सुष्टी और इसके अटेक जैसे आते थे कि जिसमें मैं सुबह एकदम फिट महसूस करता था अपने आपको लेकिन कुछ ही गंटों मैंसा लगने लगता था कि भई अभी मेरे से कोई भी काम नहीं हो पाएगा इवन मेरा दिमाद सोचने और समझने के लिए भी कोई तयार नहीं होगा था मैं फोन के सिच ओफ करके चार पांच गंडे सो जाता था तैसकि बिल्खुल डिसकनेट कि ना किसी से बात करने के इच्छा होती थी ना कोई फोल की रिंग भी अच्छी लगती थी मुझे और इसक शायद एक ये डेड़ महने का मेरे ट्रिट्मेंट लेते हैं उसके बाद से मुझे जो ये अटेक आने परते थे कभी भी अचाना थकान मैसूस होती थी वह उसमें काफी कम हो गया है बल्कि बोलो दो नहीं जैसी हो गई अभी और इसकी वजह से मुझे मेरे फूड में और दूसरी तक लिए मेरे मेंटली में मुझे बहुत डिस्ट्रक कर दी थी थकान दो रखते थी लेकिन दीमार कुछ सोचने समझने के अभी काबेल नहीं रहता था उस पीरेड में उसके बाद मुझे अच्छा लगता था जब पाच्छे गंटे की नीन लेने के बाद ही लेकि और उसमें मुझे काफी फरक पड़ा है पहले मैं जरह भी मिल्क या मिल्क प्रोड़क लेता था तो बहुत ज़्यादा तकलीफ होती थी अभी मुझे उसमें इलर्जी में भी काफी फादा हुआ है जो मैं कभी ले भी लेता हूं तो मुझे को तकलीफ उतनी होती नहीं है और मुझे इंडाइजेशन का भी प्रॉब्लम रहता था, वो भी थोड़ा बहुत चालू है, लेकिन उसमें भी मुझे काफी बेनिफिट हुआ है.